नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को hip dips workout बताऊंगा और साथ ही आप लोगों की कमर को एक अच्छा रूप देने वाली एक्सरसाइज बताऊंगा जो आप लोगों की waist को एक गुड लुक जो है वो देगी। तो अगर आप लोगों को भी चाहिए है अच्छी कमर और अच्छा गुड लुकिंग फिगर, तो डेफिनेटली आप लोग इन सभी वर्कआउट्स को सुबह उठकर ज़रूर करेंगे। और ultimate health and home remedies की सभी एक्सरसाइज जो है आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहती हैं। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये सभी एक्सरसाइज जो है अगर आप लोग सुबह उठकर करते हैं तो आप लोगों को मिलेगा एक गुड लुकिंग फिगर। और बेली फैट तो रिड्यूस होगा ही होगा। तो आप लोगों को पता है कि सभी वर्कआउट्स जो हैं बेली फैट को रिड्यूस करने में बहुत अधिक मदद करते हैं। वर्कआउट्स होते ही इसीलिए हैं ताकि आप लोगों को एक अच्छा फिगर मिल सके, टोन्ड बॉडी मिल सके, गुड लुकिंग जो है आप लोगों के आर्म्स हों, गुड लुकिंग आप लोगों के एब्स हों या आप लोगों के ओवरऑल बॉडी हो। तो उसके लिए सब तैयार हो जाइए। अपनी योगा मैट को आप लोग जो है अपने घर पर बिछा लीजिए, जहाँ भी आप लोगों को सूटेबल हो वहाँ पर बिछा लीजिए और तैयार हो जाइए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली एक्सरसाइज है side leg raise left. Side leg raise left का मतलब है कि आप लोगों को खड़े होकर दोनों पैर जो है उनके बीच में थोड़ा सा गैप मेंटेन कीजिए। अब एक पैर जो लेफ्ट लेग है उसको उठाइए और साइड में आप पूरा का पूरा उठाने की कोशिश कीजिए 90 डिग्री के ऊपर जहाँ पर हो। तो ये एक प्रकार की हिप ओपनर एक्सरसाइज है जिसे हम लोग हिप्स के लिए अच्छी बताएंगे। और साथ ही अगर आप लोग देखेंगे जब आप लोग लेग्स को ऊपर की ओर हवा में उठाते हैं तो आप लोगों की जो साइड की जो चर्बी है, जिसे हम लोग कमर को या लव हैंडल्स बोलते हैं, वहाँ की जो चर्बी है वो भी आप लोगों की जो है वो हिस्सा जो है वो भी वर्कआउट्स में काउंट होता है। तो ये हम लोग बोलेंगे कि ये हिस्सा भी आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा, यहाँ की भी चर्बी कम होगी। तो अब हर एक workout के बाद में हम लोग 10 सेकंड का रेस्ट देते हैं। 10 सेकंड कंप्लीट होने वाले हैं। दूसरी एक्सरसाइज है साइड लेग रेज राइट, और इस एक्सरसाइज को करने के लिए सिमिलर है जो कि पहली वाली एक्सरसाइज ही थी। इसमें आप लोगों को राइट लेग जो है वो 90 डिग्री के ऊपर रखना है। तो दोनों पैरों के बीच में 90 डिग्री अगर हो जाता है तो बहुत अच्छा है, लेकिन लगभग लगभग 80 डिग्री जो है वो आप लोगों का आएगा, 80 टू 85 आप लोग कह सकते हैं, पूरा 90 डिग्री नहीं होगा। तो इसमें क्या होगा, आप लोगों के दोनों ग्लूट्स जो हैं या दोनों हिप्स जो हैं वो एक सही जो है उसमें आप लोगों की पोजीशन बनेगी और साथ ही आप लोगों की जो दोनों के लव हैंडल्स हैं वो भी अच्छे बनेंगे। तो अगर उनको टोन्ड बनाना है, बॉडी को टोन्ड बनाना है, स्लिम फिट रहना है, तो ये दोनों एक्सरसाइज को अपने रूटीन में ऐड कीजिए। और ultimate health and home remedies की सभी एक्सरसाइज को चैलेंज लेकर आप लोग जो है सुबह एक्सरसाइज ज़रूर करें। तो अभी जो है workout का सेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका है, मतलब रेस्टिंग टाइम कंप्लीट हो चुका है। तीसरा जो workout है वो आप लोगों के लिए इस प्रकार है, standing cross side crunch. Standing cross side crunch का मतलब है कि आप लोग जो हैं खड़े रहेंगे, दोनों हाथ जो हैं आप लोगों की लगभग कान के पास रहेंगे या आप लोगों की गर्दन के पीछे रहेंगे। अब जैसे कि आप लोग बाइस्किल क्रंच करते हैं वैसे ही सिमिलर यही है, आप लोगों को खड़े रहकर वो करना है और दोनों पैरों के बीच में आप लोगों को एक गैप मेंटेन रखना है। अब स्क्वाट पोजीशन लेकर नीचे बैठना है, दोनों हाथ जो हैं वो कान के पीछे रहेंगे, लेकिन जब आप लोग खड़े रहें तो एक कोहनी जो है वो आप लोगों के घुटने के साथ टच होनी चाहिए। तो इससे क्या होगा, आप लोगों के एब्स मजबूत होंगे, एब्स की जो मसल्स हैं वो मजबूत होंगी और आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा आप लोगों के लव हैंडल्स को अच्छा बनाने में, टोन बनाने में। बॉडी को टोन बनाना है तो रेस्ट करना भी ज़रूरी है। रेस्टिंग टाइम है 10 सेकेंड। नेक्स्ट workout आप लोगों के लिए standing side plank. Standing side plank में आप लोग देखिए कि कमर की जो साइड की चर्बी है वो कितनी इफेक्टिवली कम होती है और कैसे वो जो है वो आप लोगों की workout में शामिल की जा सकती है। तो स्टैंडिंग साइड प्लांक करने से आप लोगों की साइड की जो चर्बी है, जिसे हम लोग लव हैंडल फैट बोलते हैं, वो रिड्यूस हो जाएगा और बहुत सारी कैलोरीज भी बर्न होने वाली है, मेटाबॉलिक रेट भी इंक्रीज होने वाली है। साथ ही आप लोगों के पेल्विक फ्लोर पर जो ब्लड फ्लो है वो भी बढ़ने वाला है, तो लोअर बेली भी रिड्यूस होगी। साथ ही आप लोगों की जो एक्सटर्नल ऑब्लिक्स मसल्स हैं वो भी रिड्यूस होगी। तो स्टैंडिंग जो साइड प्लांक है उसे करना भी आसान है। दोनों हाथों को कमर के पीछे रख, दोनों हाथों को गर्दन के पीछे रखिए, एक कोहनी को उठाते हुए आप लोगों को कमर जो घुटना है वो उसको आप लोगों को नी से टच करना है, बस इतना सी है। अब आप लोगों के लिए रेस्टिंग टाइम है 10 सेकंड का और ये 10 सेकंड पूरे होते हैं तो सेम स्टैंडिंग स्पाइडरमैन प्लांक जो है वो आप लोगों को लेफ्ट लेग के साथ भी करना है। राइट लेग के साथ अभी आप लोगों ने किया है। सिमिलरली जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, दोनों पैरों के बीच में गैप होना चाहिए। अब आप लोगों को क्या करना है, दोनों हाथों को गर्दन के पीछे रखें। अब लेफ्ट लेग की जो लेफ्ट हैंड की जो कोहनी है उसको लेफ्ट लेग के जो घुटना है उससे आप उसमें आप टच करना है। तो जस्ट आप लोगों को थोड़ा सा झुकना है और घुटना मोड़ते हुए आप लोगों को ऊपर की ओर लेकर जाना है, जिससे आपस में ये दोनों टच हो जाएं। तो अगर आप लोग देखेंगे तो जो टोन्ड मसल्स है वो एक्सटर्नल ऑब्लिक्स आप लोगों की हो रही है और workout इसमें लेग्स का भी है, तो आप लोगों के हिप्स भी इसमें काउंट हो जाते हैं और साइड फैट भी काउंट हो जाता है। तो रेस्टिंग टाइम हो चुका है और आप लोगों के लिए 5 workout जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। छठा workout जो है वो इस प्रकार है। छठा workout आप लोगों के लिए है कि आप लोग साइड लेग रेज ही लें, लेइंग साइड लेग रेज हम लोग इस एक्सरसाइज को बोलेंगे। इसमें आप लोगों को क्या करना है, करवट लेकर आप लोगों को लेफ्ट लेग जो है उसको थोड़ा सा घुटना मोड़ते हुए पीछे की ओर लेकर जाना है और राइट लेग जो है आप लोगों का उस पैर के जस्ट ऊपर की ऊपर रहेगा, ठीक है। अब आप लोगों को अपनी गर्दन जो है वो लेफ्ट हैंड के पाम्स पर रखनी है, यानी कि हथेली पर रखनी है। दूसरा हाथ जो वो नॉर्मल पोजीशन पर रहेगा, या आप लोग अपनी कमर पर भी रख सकते हैं।
अब अपना एक पैर पूरा का पूरा जो कि राइट हैंड जो राइट लेग है वो ऊपर जो है 80 डिग्री तक आप लोगों को उठाना है। तो इससे ग्लूट्स का workout जो है वो कंप्लीट होता है और ग्लूट्स जो है वो टोन्ड होते हैं और आप लोगों की जो एक्सटर्नल ऑब्लिक्स हैं वो भी पावरफुल बनती हैं। रेस्टिंग टाइम है, रेस्टिंग टाइम पूरा कर लीजिए। यही एक्सरसाइज आप लोगों को अब लेफ्ट लेग के साथ आप अपनी दोहरानी है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला कि ग्लूट्स जो हैं वो इस एक्सरसाइज में बहुत ज़्यादा पावरफुल बनते हैं, स्ट्रॉन्ग बनते हैं और आप लोगों की जो मसल्स हैं वो भी मजबूत बनती हैं और ग्लूट्स पर मसल्स मास बनता है। तो इससे क्या होगा, मसल्स मास बनेगा तो बेकार का फैट बाहर निकल जाएगा, ग्लूट्स जो हैं वो आप लोगों के अच्छे होंगे और साथ ही लव हैंडल्स भी अट्रैक्टिव बनेगा और एक आप लोगों को एक कर्वी फिगर भी आप लोगों को इससे मिलेगा। तो ये वर्कआउट्स भी आप लोग कर सकते हैं waist को कम करने के लिए, यानी कि कमर की साइज़ को कम करने के लिए। जिनकी साइज़ जो है कमरा बन चुकी है वो आप लोग कमर की साइज़ को कम कर सकते हैं। तो ये workout भी आप लोग अपने रूटीन में ऐड कीजिए। और इस प्रकार आप लोगों के 7 वर्कआउट जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं और 8 वर्कआउट्स में जाने से पहले आप लोग थोड़ा सा रेस्ट ले लीजिए। अब आठों जो workout है वो है ग्लूट हाफ सर्कल लेफ्ट, यानी कि लेफ्ट लेग से आप लोगों को एक पूरा का पूरा हाफ सर्कल बनाना है। और इसमें आप लोग देखिए कि ग्लूट्स किस प्रकार आप लोगों की इफेक्टिव हो रहा है। आप लोग वीडियो स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ग्लूट्स ही जो है ज़्यादा इंगेज इस workout में रहते हैं। लेफ्ट लेग के साथ कर रहे हैं तो लेफ्ट वाला जो ग्लूट है वो इसमें ज़्यादा जो है इफेक्टिव होगा। राइट लेग के साथ करेंगे तो राइट वाला इफेक्टिव होगा। लेकिन इसमें अगर आप लोग देखेंगे तो एक पूरा का पूरा हाफ सर्कल जो है वो इसमें बनाया जा रहा है। तो इसमें आप लोगों को करने के लिए क्या करना है, टेबल टॉप पोजीशन में रहना है और दोनों हथेलियाँ जो है आप लोगों की सरफेस पर रहेंगी और एक लेग जो है यानी कि लेफ्ट लेग से अगर कर रहे हैं तो लेफ्ट लेग को हाफ सर्कल्स पूरा करना है। पहले रेस्ट ले लेते हैं, उसके बाद में हम लोग चर्चा करेंगे राइट लेग के बारे में, ताकि हम लोग उस एक्सरसाइज के बारे में पूरा जान सकें। और अब देखिए राइट लेग के साथ है सेशन जो वो रेस्टिंग टाइम कंप्लीट हो चुका है। अब यही एक्सरसाइज जब आप लोग राइट लेग के साथ कर रहे हैं तो देखिए राइट ग्लूट्स जो है वो कितना इफेक्टिव हो रहा है। तो इसमें लेफ्ट जो ग्लूट्स है वो कांस्टेंट पोजीशन पर है, लेकिन राइट लेग को आप लोगों को एकदम स्ट्रेट रखना है। देखिए जैसा कि वीडियो स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है, और पूरा का पूरा स्ट्रेट जो है आप लोगों को इस पोजीशन लेफ्ट साइड भी रखना है और राइट साइड भी रखना है, तो एक पूरा का पूरा सर्कल बन जाता है इसमें। तो ये एक्सरसाइज है glute half circle right, and पहले वाली जो एक्सरसाइज थी वो थी ग्लूट हाफ सर्कल लेफ्ट। तो एक्सरसाइज भी आप लोग कर सकते हैं और आप लोगों को इससे भी फ़ायदा मिलेगा कि अपने ग्लूट्स को मजबूत बनाना है और उसको टोन बनाने में। अब रेस्टिंग टाइम आ चुका है, 10 सेकंड का रेस्टिंग टाइम कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद में हम लोग लास्ट एक्सरसाइज की ओर चलेंगे और अपने फिगर को एक अच्छा रूप दीजिए, स्ट्रेच कीजिए, workout कीजिए। लास्ट एक्सरसाइज जैसे कि आप लोगों को पता था कि लव हैंडल को अच्छा बनाना है तो hip dips करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो प्लांक hip dips कीजिए और workout को कंप्लीट कीजिए। और मैं यही चाहता हूं कि आप लोग अच्छे रहें, हेल्दी रहें और खुश रहें। तो अगर आप लोग ultimate health and home remedies को सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। और साथ ही इस वीडियो को अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप लोग शेयर करना चाहते हैं तो व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे जहां पर आप लोग शेयर करना चाहें वहां पर इस वीडियो को आप लोग शेयर कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक अच्छे से नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।